अगर आप उत्तर प्रदेश में एक शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं तो यह वीडियो आप ही के लिए है। इस वीडियो में आप जानेंगे कि कितने पदों की शिक्षक भर्ती हो सकती है और किस किस पोस्ट के लिए ये भर्ती होने वाली है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। पदों के सापेक्ष अधियाचन मांगे गए थे, जिसमें कुल पदों की संख्या 16,133 शिक्षकों की भर्ती होनी है, जो कि उत्तर प्रदेश शासन की अनुमति के आधार पर ही शुरू की जाएगी। इसमें कौन-कौन से पोस्ट हैं आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इसमें 4300 से अधिक जो एडेड जूनियर हाई स्कूल की शिक्षकों की भर्ती होनी है वह शामिल है। साथ ही साथ tgt यानी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के तेरह हज़ार दो सौ सैंतीस शिक्षक पद शामिल है। वहीं दो हज़ार आठ सौ छियानवे कुल pgt यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसी आ सकती है। ये सभी उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा अनुमति के लिए इंतजार कर रहे हैं और निश्चित तौर पर जैसा कि आप देख रहे होंगे कि 2022 बिल्कुल नज़दीक है, तो हो सकता है कि शासन के द्वारा भी इन सभी को जल्दी ही अनुमति दे दी जाए और एक बड़ी शिक्षक भर्ती पूरे उत्तर प्रदेश में आपको देखने को मिल सकती है। बात करेंगे कौन-कौन से अभ्यर्थी इसमें शामिल हो सकते हैं, तो बीटीसी केवल junior aided high school की जो सहायक अध्यापकों की भर्ती होनी है लगभग 4000, उसमें केवल शामिल हो सकते हैं। बाकी के जो दो पोस्ट हैं pgt और tgt, उसमें बीटीसी अभ्यर्थी शामिल नहीं हो पाएंगे, वह सिर्फ बीएड अभ्यर्थियों के लिए है। तो बीएड अभ्यर्थियों के लिए एक बहुत अच्छी खबर है, आप अपनी तैयारियां अभी से स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि tgt और pgt की एक बड़ी शिक्षक भर्ती आपके लिए आने जा रही है। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।